दिल्ली गाजियाबाद के करीब जितने भी हमारे साथी रहे रहा है मैं उन सबी लोगों से ये बिंती कर रहा हूँ कि मुझे अभी वहाँ पर जो पवन जी है जिनोंने बहुत धम के दिक्षा का कारेकरम आयोजित किया था और 236 परिवार के सदस्यों ने बहुत हम अपनाने के बाद अभी साड़े ग्यारा वजे अभी से वहाँ पर पुलीस वालोंने तुरे जो बस्ती है बालमी की बस्ती हुआ करती थी जैसे महरास्तों में कोमिंग ऑपरेशन किया जाता था उसी तरह से सभी पुलीस वाले ये बस्ती में घुज गए है सभी लोगों के घरों में वो जांच कर रहे है हमने जो सेटिफिकेट्स गुद्धिस सोसाइटी ऑफ इंडिया के माध्यम से दिये है उसको वो परताल रहे है और वो दावा कर रहे कि नहीं आप लोगों की ये दिक्षा वैलिड नहीं है आप लोग बहुद रही हो और SDM से लेकर मुझे पवजी ने बताया देड़ दो घंटे तक उन लोगों को बिठा कर रखा क्यूं बहुद्धम के दिक्षा ली हिंदु धर्म में क्या कमिया है आप क्यूं जा रहे हो और क्यूं आप हिंदु धर्म का त्याग कर रहे हो तो कल उनको ये बुलाया गया था ये परिवार सभी लोग मुझे संपर्व में बने हुए है अभी उनका मुझे शुकोन आया कि गाओं में बड़ी मात्रा में पुलीस वहाँ पर अंदर गई है और जो उनकी एंट्री है बालमी की वस्ती की एंट्री है वहाँ पर भी पुलीस वालों ने खुरुसिया लगा कर वहाँ बैठे हुआ है तो जो लोग भी ये करहेडा गाजियाबाद में जो गाओं है वहाँ पर अगर कोई नजदीक है तो हमारे इन लोगों की आज रात क्योंकि हम लोग तुरंत वहाँ नहीं पहुच सकते तो हमारी दिल्ली की जो टीम है उतर पदेश में जो हमारी टीम है बाकी जो हमारे एडवोकेट्स है उनसे भी हम लोगों ने बात की है वो भी उनको वहाँ पर मदद पहुचा रहा है और सभी को हमने कहा है कि डरने की कोई बात नहीं है लेकिन आप लोग जो मुझे सुन रहे हो जो उस गाव के नसदीक भी अगर रहते है तो हमारे इन लोगों को सुरक्षित रखने का खयाल आप सभी लोग कीजिएगा मैं और मेसेज देना चाहता हूँ कि देखो किस तरह से ये प्रसाशन काम कर रहा है एक तरफ भारत का प्रदान मंत्री भारत को बहुत होने का दावा बाहर करता है कि मैं बहुत रास्क्र से आया हूँ और उसी बहुत रास्क्र में अगर आप कोई बहुत धमके दिक्षा लेता है तो इस तरह से कोम्मिंग ऑपरेशन करके पता नहीं ये लोग क्या उगलवाना चाह रहा है या क्या कहलवाना चाह रहा है, लोगों को डरा रहा है कि आप बहुत क्यूं हो रहा हूं. तो ये सारी जानकारी मैं आप लोगों के माध्यम से सभी लोगों को दे रहा हूं और सभी लोग आप सभी लोग इखटा होकर ये चुड़ने अब क्योंकि इनका मनोबल ये तोड़ना चाता है क्योंकि अभी ये सिर्फ करहेडा गाउ तक ही मर्यादित नहीं रहा है सभी मीडिया चाहे वो दप्रेंट हो अभी मेरी टाइमस अफ इंडिया के लोग प्रतिकिर्या ले रहे थे इंडियन एक्सप्रेस के लोगों ने प्रतिकिर्या ली है ये जो धर्मांतरन हुआ है बाल में की समुदाय का ये नैशनल और इंटरनेशनल मुद्दा बन गया है और इसलिए यहां का SDM जो खुद पांडे जी है तो ये लोग योगी ये लोग डरे हुए है कि कहीं अब ये धर्मांतरन पुरे देश बर में ना सू हो जाए इसलिए इन लोगों को डरा धंका कर फिर से ये हिंदू बनवाना चाते है उन लोगों क्योंकि मुझे वहां के औरतों ने भी वहां से बताया है कि ये फिर से हिंदू लिखवाने के लिए हम हिंदू है हमारा धर्मांतरन नहीं हुआ है इस तरह के बयान ये लोग इनसे उगलवाना चाह रहा है कि हमारा धर्मांतरन नहीं हुआ हिंदू धर्म अच्छा है हमको इससे बहार नहीं आना है तो इस तरह से SDM के माध्यम से SDM यानि आप लोग महराशा के लोग समस्तर नहीं होंगे DM नहीं होंगे कलेक्टर के माध्यम से यह सब हो रहा है तो कलेक्टर हो, SP हो यह सभी लोग इसके उपर लगे हुए है कि इन लोगों को यह फिर से यह हिंदू है और हमसे गलती हुई है यह हम बहुत नहीं होना चाहते थे इस तरह से उगलवाने के लिए यह लोग कोशिश कर रहे हैं लेकिन सभी परिवार यही कह रहा है कि हमको किसी ने दबाव में नहीं लाया है हम अपने और से मैंने जो वीडियो थुड़ी देर पहले शेयर किया था दीवई नाइन का हुई उसमें भी उनोंने कहा है कि हमने अपनी ओर से बहुत अपनाया वही है यह हमारी लोगों हम लोगों की सुनी नहीं जाती सीट कटम कर दी गया हमारा वालमी की समुधाय के लोगों पर यह अलग से अन्य और रत्यचार करना यह लोग शूरू कर रहा है तो इसलिए अब अब यह जो धर्मांतरिन हुआ है इसके जो रिपरकेशन्स है यह पूरे भारत में उठ रहा है कि आप लोग हम को मानव होने का भी तरज़ा नहीं दे रहे हो आप लोग हमको समानता का अधिकार नहीं दे रहे हो तो हम इस जातियों में क्यों रहे है इसलिए एक अच्छी वैवस्ता में यह जाने की कोशिश कर रहे हैं तो SDM, SP, collector, पुलीस वाला पुलीस प्रसाशर ये इन लोगों को रोकने का काम कर रही है एक परिवार को रोकोगे, हजारों परिवार खड़े हो जाएंगे और वो बहुत धमकी हो आएंगे और इसलिए मैं आप लोगों से यही प्राथना करने के लिए रात को एक्चुली सभी हमारे काम मेरी राइटिंग करके जस्ट रिलेक्स ही हुआ था कि उतने में मुझे पवजी का फोन आया और उन्हें कहा कि हमारे गावों में पुलीस वाले बड़ी संख्या में घुस रहे हैं और सभी लोगों को ढड़ा रहा है धंका रहा है पुलीस वालों ने जो बालमी की बस्ती हुआ करती थी उसके आगे ही एंट्री पॉइंट उन्हों है मना दिया और वही पर वो खुर्सिया डाल कर बैड़ गया है तो जितने भी हमारी टीम है वो वहाँ पर पहुच रही है उस गाउ में पहुच रही है हमारे लोगों के साथ वो खड़ी है और जितने भी बहुत हिकूम मुझे सुन रहा है मैं आप लोगों से कहूँगा कि शांती के माध्यम से शांती के साथ हम लोगों को फिर से इस करेरा गाउ में जाना है और बहुत dham के जोर-शोर से हम लोगों को वहाबर प्रचार करना है और लोगों को बहुत dham की दिख्षा तो हो गई है अब शिक्षा कि बद्धा का मेसेज क्या है हम equality की बात कर रहे है हम कहीं नहीं कह रहे हैं कि हम आपके अगेंस में कुछ जा रहा है या कहें कर रहे हम equality की बात कर रहे हैं लेकिन वो equality भी हम लोगों को ये देना नहीं चाहता है जो इसलिए जितने भी लोग मुझे सुन रहा है हमारे इन परिवारों को सुरक्षित रखने का काम आप सभी रात के अंधेरे में करते हैं हमारी बेहन को भी इन्होंने रात के अंधेरे में जला दिया और इसलिए ये रात के अंधेरे का फाइदा उटाते हैं एक तरफ लोगडाउन का बहाना करके हम लोगों को घरों से बाहर निकलने की परमीशन्स नहीं मिलती और ये लोग रात के अंध्रों में ये चोरी चुपके ये डर के मारे ये लोग काम कर रहे हैं तो इसलिए इन परिवारों की सुरक्षा और रख्षा करनी के लिए आप जितने भी लोग नजदीक है ये बालमी की जो महुला है उस महले को सुरक्षित रखने का काम भी आप लोग कीजिए किसी भी तरह का reaction हम लोगों को नहीं देना है वो कोई भी action कर रहा है तो किसी भी तरह का reaction हम को नहीं देना है तो जितने भी मेरे भाई और कारे करता सुन रहा है तो इन लोगों को आप लोग सुरक्षित रखने का काम कीजिएगा थोड़ी देर पहले ही मुझे पवजी का वो लोग भी काफी डरे हुए है कि कई हमारे साथ रागभर में कुछ गलत ना करते लेकिन हमारी एडवोकेट्स की टीम और सभी लोग वहापर पहुच रहे हैं तो आप लोग भी जितना साहता हो सके जो लोग नस्दीक है उतनी साहता करिए जैवी नम्मो गुद्धा